नमस्कार, मैं हूँ पल्लवी सिंह, आप देख रहे हैं Aaryaa News. उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार को महंत दिग्विजयनाथ पार्क में आयोजित कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। साथ ही इस कार्यक्रम के दौरान सीएम शहरवासियों को करीब 933 करोड़ रुपए की विकास परियोजना पेश करेंगे। साथ ही आपको बता दें कि सीएम योगी गोरखपुर विकास प्राधिकरण से संबंधित करीब 316.37 करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन और 616.62 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। जानकारी के मुताबिक जीडीए के इतिहास में पहली बार इतनी बड़ी राशि की परियोजनाओं का उद्घाटन कर शिलान्यास किया जा रहा है। सीएम इस अवधि में 1200 से अधिक फ्लैटों की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। जानकारी के मुताबिक सीएम योगी आदित्यनाथ जीडीए द्वारा प्रस्तावित 513.4 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। इसमें करीब तिरसठ दशमलव एक पांच करोड़ की परियोजनाओं को अवस्थापना निधि से पूरा किया जाएगा। इसके साथ ही सीएम योगी त्वरित आर्थिक विकास योजना के तहत एक सौ तीन दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए की 250 परियोजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। इस दौरान गोरखपुर में होने वाले विकास कार्य भी जीडीए द्वारा नगर निगम में शामिल करीब 32 नए गांव में किए जाएंगे। तो वहीं रुख करेंगे हिमाचल प्रदेश का। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिला प्रवास के तीसरे दिन शनिवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत ने सार्वजनिक कार्यक्रम में हिस्सा लेकर संघ की पीड़ा जाहिर की। उन्होंने कहा कि सत्ता का रिमोट कंट्रोल संघ के पास नहीं है, ये आरोप निराधार है। धर्मशाला कॉलेज के सभागार में आयोजित पूर्व सैनिक प्रबोधन कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि पिछले छियानवे सालों से आरएसएस का हमेशा विरोध हुआ है, लेकिन हम समाज की सेवा में लगे रहे हैं। संघ को तो थोड़ी राहत तब मिली जब स्वयंसेवक सत्ता में आए। सब बाधाओं को पार कर छियानवे साल से आरएसएस समाज सेवा करते हुए आगे बढ़ना बढ़ता गया है। साथ ही चीन और पाकिस्तान को संदेश देते हुए परोक्ष रूप से भागवत ने कहा कि भारत की तरफ से कभी किसी से दुश्मनी नहीं रही, लेकिन दुनिया में दुश्मन होते हैं। कोई दुश्मनी करे तो झुकना नहीं है, बल्कि दुश्मन को दबाकर आगे बढ़ना है। उन्होंने ये भी कहा कि सैन्य तैयारियों को लेकर हमारी सेना की अमेरिकी और चीन जैसे देशों से तुलना हो सकती है, लेकिन हौसला, हिम्मत और ताकत के मामले में भारत का सैनिक दुनिया भर में अव्वल है। ये ताकत भारतीय सिपाही में शारीरिक प्रशिक्षण से नहीं बल्कि मन से आती है। भारतीय सैनिक वीरता से लड़ता है और वो सीमा पर काम पूरा करता है या मरता है। आरएसएस पूर्व सैनिकों की चिंता करते हैं और बता दें चलें कि आरएसएस में पूर्व सैनिक सेवा परिषद संगठन है और जो कि सैन्य परिवारों के संघ की विचारधारा साझा रखता है।
तो वहीं उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव अब बेहद नजदीक है और ऐसे में समाजवादी पार्टी शनिवार को अखिलेश यादव के करीबी माने जाने वाले नेता के घर एक छापेमारी हुई। छापेमारी को चुनाव के तहत की गई कार्रवाई से जोड़कर देखा जा रहा है। और बता दें कि इनकम टैक्स विभाग ने सपा के राष्ट्रीय सचिव और प्रवक्ता राजीव राय के घर 15 घंटे तक छानबीन की, लेकिन टीम को उनके घर से महज सत्रह हजार रुपए बरामद हुए। इस कार्रवाई को लेकर अखिलेश यादव ने कहा था कि ये कार्रवाई चुनाव से ठीक पहले जानबूझकर की गई है। हालाँकि अभी भी ईडी और सीबीआई भी आएँगे। बता दें कि शनिवार की सुबह करीब सात बजे इनकम टैक्स विभाग की टीम मऊ में राजीव राय के घर पहुँच गई थी। इनकम टैक्स विभाग के अधिकारियों ने उनके जाने के बाद सपा नेता राजीव राय लगभग पंद्रह घंटे बाद अपने घर से बाहर निकले। उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं से कहा कि मैं भावुक और अभिभूत हूं, क्योंकि आप सभी इस संकट की घड़ी में सुबह से यहां मेरे समर्थन में खड़े हुए हैं। राजीव राय ने कहा कि न तो मुझ पर कोई आपराधिक रिकॉर्ड था, ना ही आगे होगा। सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने आगे कहा कि मैं जनेश्वर मिश्रा का शिष्य हूं, अखिलेश यादव और नेताजी का सिपाही हूं, समाजवादी कार्यकर्ता हूं, हम नहीं डरेंगे। और आगे उन्होंने कहा कि मेरे बेंगलुरु के आवास पर और मेरे सारे संस्थानों पर छापा पड़ा है। शनिवार को दरअसल इनकम टैक्स विभाग की टीम ने लखनऊ के जनेन्द्र यादव, मैनपुरी के मनोज यादव और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता राजीव राय के घर मऊ में सुबह ही छापेमारी की प्रक्रिया शुरू कर दी थी। वाराणसी से विभाग की टीम सुबह सात बजे पहुँच गई थी। छापे की सूचना मिलते ही भारी संख्या में सपा कार्यकर्ता राजीव राय के घर पहुँच गए। इस दौरान उन्होंने नारेबाजी भी शुरू की और इसे देखते हुए सुरक्षा बलों को तैनात कर दिया गया था। बताया जा रहा है कि जैनेन्द्र यादव अखिलेश यादव के ओएसडी हैं। और अपने करीबी नेताओं और कारोबारियों पर छापेमारी को देखते हुए समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव राजनीतिक बदले की कार्रवाई बता रहे हैं। अखिलेश आज दोपहर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इस मेगा रेड के मुद्दे पर अपनी बात रखेंगे, लेकिन बीजेपी से बीजेपी से लेकर उसकी सहयोगी सभी छापेमारी को जायज बता रहे हैं। दरअसल आयकर विभाग सूत्रों के मुताबिक कल 200 करोड़ रुपए की कर चोरी के शक में छापेमारी की गई थी। दिल्ली की एजेंसी ने यूपी में लखनऊ से मऊ तक जो हलचल मचाई, उसके बाद पूरे प्रदेश में पक्ष विपक्ष के बीच वार पलटवार शुरू हो गया। चुनावी माहौल में आयकर विभाग की रेड से यूपी की राजनीति का रंग और भी गहरा हो गया। अखिलेश यादव ने इसे राजनीतिक प्रतिशोध वाली कार्रवाई बताया है। बीजेपी को निशाने पर लेते हुए अखिलेश ने कहा कि ये जनता का चुनाव है, जहाँ बीजेपी को हार का डर सता रहा है, इसीलिए आईटी विभाग यूपी आ रहा है। अखिलेश यादव का सवाल उनके नेताओं के घर पर पड़े छापे की टाइमिंग को लेकर है। उन्होंने कहा कि अधिकारियों के पास जानकारी थी तो चुनाव से ऐन पहले ही छापा क्यों मारा। बीजेपी की ओर से राज्य के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने अखिलेश यादव को जवाब भी दिया।
बता दें कि डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने कहा कि हम राजनीतिक उद्देश्य से काम नहीं करते। यूपी में विरोधियों पर केंद्रीय एजेंसी की छापेमारी के बाद बीजेपी अब सवालों में है, लेकिन बीजेपी से नाराज चल रही सहयोगी निषाद पार्टी ने भी छापेमारी की कार्रवाई का समर्थन किया। संजय निषाद ने कहा कि मैं आईटी के छापे का समर्थन करता हूं, भ्रष्टाचारी लोगों पर कार्रवाई का मैं समर्थन करता हूं। ऐसी कार्रवाई पर निषाद पार्टी सरकार का समर्थन करती है। और इसी बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शशि थरूर ने विश्वास जताया है कि कांग्रेस के खिलाफ बोलने वाले विपक्षी दल एक साथ आएँगे, क्योंकि उन सबका लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी को हराने का है। थरूर का ये बयान ऐसे वक्त आया है जब तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ममता बनर्जी ने बिना कांग्रेस के गठबंधन बनाने को लेकर बयान दिया था। पूर्व केंद्रीय मंत्री शशि थरूर उन्होंने सुशासन सप्ताह मनाने के केंद्र के फैसले पर राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए सरकार का मजाक उड़ाया और कहा कि सुशासन का सार पिछले सात सालों से गायब है, क्योंकि नारों और प्रतिवाद की राजनीति के सुशासन की जगह ले ली है। थरूर ने अपनी किताब प्राइड प्रेजुडिस एंड षड्यंत्र की विमोचन के दौरान आरोप लगाया है और वर्तमान में देश के स्वतंत्र आवाजों का गला घोटा जा रहा है। थरूर ने आगे कहा कि राजनीति में एक सप्ताह भी बहुत लंबा समय होता है। अगले लोकसभा चुनाव के लिए अब भी ढाई साल बाकी हैं। हमें उम्मीद है कि जो लोग अलग-अलग सुर में बोल रहे हैं वो बीजेपी को हराने के लिए एक साथ आएँगे। लक्ष्य न केवल बीजेपी को बल्कि उसकी नीतियों और राजनीति को हराना है। और उत्तर से आने वाली ठंडी हवाओं की वजह से राजस्थान के कई इलाके शीतलहर की चपेट में आ गए हैं। तो वहीं मौसम विभाग ने बताया है कि बीते 18 दिसंबर से चरू और पश्चिमी राजस्थान में न्यूनतम तापमान लगभग माइनस में चला गया है और आपको बता दें कि माइनस एक दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके बाद हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कई स्थानों पर सामान्य तापमान माइनस वन दशमलव छह डिग्री सेल्सियस और माइनस तीन दशमलव शून्य डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया गया। तो वहीं मौसम विभाग ने राज्य के कई हिस्सों में शीतलहर की चेतावनी जारी करते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। दरअसल मौसम विभाग के अनुसार न्यूनतम तापमान फतेहपुर में शून्य से नीचे तीन दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और इसके साथ ही पड़ोस के चुरू जिले में ये माइनस वन दशमलव एक डिग्री सेल्सियस रहा। तो वहीं नागौर में भी बीती रात को न्यूनतम तापमान शून्य दशमलव तीन डिग्री और सांगरिया में और सीकर में भी शून्य दशमलव सात डिग्री टेम्परेचर दर्ज किया गया। साथ ही आपको बताते चलें कि भीलवाड़ा में ये जो आंकड़ा है वो एक दशमलव शून्य डिग्री पहुँच गया। गंगानगर में भी एक दशमलव एक डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। पिलानी में एक दशमलव नौ डिग्री तो वहीं चित्तौड़गढ़ में दो दशमलव सात डिग्री सेल्सियस पारा दर्ज किया गया। ऐसे में प्रदेश के ज्यादातर जिलों में न्यूनतम तापमान पांच डिग्री सेल्सियस से नीचे देखा गया है। और देश की राजधानी दिल्ली में इस साल जबरदस्त ठंड पड़ने वाली है। तो वहीं राजधानी में शनिवार को इस मौसम का सबसे सर्द दिन रहा, जहां दिन भर में औसतन अधिकतम तापमान 17.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड तोड़ दर्ज किया गया है। तो वहीं न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस रहा। ऐसे में फिलहाल पहाड़ों पर लगातार हो रही बर्फबारी होने की वजह से अब मैदानी इलाकों में भी कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। तो वहीं अगले कुछ दिनों में दिल्ली में ठंडी हवाएं चलने के साथ साथ ये अनुमान जताया जा रहा है कि पारा और भी ज्यादा नीचे गिरेगा। दिन भर में आर्द्रता करीब चौरानवे दर्ज किया गया और वहीं हवाओं की स्पीड बढ़ने की वजह से वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी एक्यूआई में मामूली सुधार आया है। हालांकि ये खराब श्रेणी में ही बना हुआ है। अब बता दें कि एक्यूआई लेवल दिल्ली में दो सौ इक्यानवे रहा। मौसम विभाग के मुताबिक पहाड़ों पर बर्फबारी होने के बाद हवा चलने की वजह से कड़ाके की ठंड बढ़ी है। दरअसल मौसम विभाग के मुताबिक 19 और 20 दिसंबर को ठंडी हवाएं चलेंगी, जिससे सुबह शाम तेज ठंडी और बढ़ जाएगी। ऐसे में सुबह कोहरे के साथ साथ तापमान भी कम रहेगा और दिन में धूप निकलने के बाद मौसम साफ रहेगा। ऐसे में दिन का पारा लुढ़कने की वजह से ठंड तेजी के साथ बढ़ गई है, जहां बीते शनिवार को सबसे कम अधिकतम तापमान पालम और जाफरपुर इलाके में 16 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। तो वहीं लोधी रोड, रिज एरिया और आयानगर में सबसे कम न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस रहा। साथ ही सबसे ठंडा इलाका रिकॉर्ड किया गया। इसी बीच पीएम 10 और पीएम 2.5 भी कम होकर एक सौ तिरानवे और 117 पर आ गए। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गोवा का दौरा करेंगे, जहां वो गोवा मुक्ति दिवस पर आयोजित होने वाले कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे और कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया जाएगा। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी किए गए विज्ञप्ति में कहा गया है कि मोदी श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में मुक्ति दिवस समारोह में भाग लेंगे और पीएम मोदी गोवा को पुर्तगाली शासन से मुक्त कराने के लिए भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा चलाए गए ऑपरेशन विजय के स्वतंत्रता सेनानियों को सम्मानित करेंगे। इसके अलावा वो पुनर्निर्मित अगोड़ा जेल संग्रहालय और गोवा मेडिकल कॉलेज के सुपर स्पेशलिटी खंड और न्यू साउथ गोवा जिला अस्पताल समेत कई अन्य परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे। पीएमओ ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री मोपा विमानतल पर विमानन कौशल विकास केंद्र और मडगांव में डेबोलिम नेवलिम में एक गैस सब स्टेशन का भी उद्घाटन करेंगे। मोदी विधि, शिक्षा और शोध संबंधी इंडिया इंटरनेशनल विश्वविद्यालय की आधारशिला भी रखेंगे। साथ ही आपको बताते चलें कि गोवा में अगले साल की शुरुआत में ही विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में गोवा मुक्ति दिवस भारतीय सेना द्वारा पुर्तगालियों के अधिकारों से गोवा को मुक्त कराने के उपलक्ष्य में प्रत्येक साल यहाँ मनाया जाता है।